Hello hello everyone, good morning. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो जी देखिए मॉर्निंग का टाइम है और यहाँ पर रात में ना मैंने बादाम भिगा दिए थे। मैंने कहा चलो बादाम जिस दिन याद आ जाता है भिगा देती हूँ, नहीं तो भूल सी जाती हूँ तो फिर बिना भीगे ही दे देती हूँ। तो वैसे गर्मियों में ना बिना, सर्दियों में बिना भीगे भी दे सकते हैं हम बादाम। तो यहाँ पर बादाम भिगाए थे रात में मैंने, और जैसे मैं किचन में काम कर रही थी तो मुझे ये भी ध्यान आ गया था जीरा। मैंने कहा चलो जीरा भी भिगा देती हूँ अपने लिए। और ये रात में आया था हमारे घर में साग, जो कि आज मुझे साग बनाना है। तो यहाँ पर अभी तो मैंने इसको रात को ना ऐसे पन्नी में से बस खोल कर रख दिया था थोड़ा थोड़ा सा। मैंने कहा अभी ऐसे ही रख देती हूँ। तो पहले चलिए बच्चों को भेज देती हूँ स्कूल में, उसके बाद में मैं जाकर अपने काम करूँगी आगे के। टिफ़िन मैंने इनके लिए रेडी कर दिया था। कद्दू की सब्ज़ी जो थी ना उसके साथ मैंने पूरी बना दी थी बस, और बस फिर मैंने टिफ़िन पैक कर दिया था बच्चों का। और आज परी की मैंने एक ही चोटी बाँध दी है। तो बस यहाँ परी को भी आजकल नहीं लग रहा कि मम्मी दो चोटी बनाओ, एक ही चोटी में ये चली जा रही है। तो बस बाल बाँध दिए थे और दोनों बच्चों का नाश्ता लगा दिया है। शक्कर वाला दूध कर दिया है मैंने इनके लिए, आज शक्कर ले आए थे ये ना कल। तो बस मैंने मैंने कहा दूध भी चाय भी आजकल शक्कर की ही बन रही है, और बादाम और दो ब्राउन ब्रेड दे दिए थे। तो बस जैसे उनको भेजा मैंने स्कूल में, बच्चे चले गए थे। मैंने कहा चलो मैं अपना पानी वानी रख देती हूँ, जो रात में जीरा भिगा कर रखा था वो डाल दिया उसमें पूरा गिलास पानी का, और थोड़ा सा अदरक डाल दिया था, उसको अच्छे से पका लिया था। और यहाँ पर बस मैं छान के उसमें नींबू डाल लिया था मैंने। और आप लोग <laughs> इतना बड़ा बड़ा नींबू सब देख के ना बोल भी रहे थे कि नींबू नहीं ये गलगल है। तो हाँ मैंने भी ना इनसे पूछा था, मैंने कहा ये कैसा नींबू है, ये बोलने लगे ये ना पहाड़ी नींबू है और इसको गलगल बोलते हैं और इसका ना अचार भी बनता है। तो बस पानी वानी पिया और मैंने अपनी वैसे वाली एक्सरसाइज कर ली थी। तो चलो मैं ना आज आपको फेस की एक्सरसाइज बताती हूँ, जो कि आजकल मैं फेस एक्सरसाइज कर रही हूँ। तो देखिए हाथों को ऐसे कर लेना है और इससे ना हमारी जो डबल चिन की प्रॉब्लम होती है, फेस भारी होता है, वो सब कम हो जाएंगे। बीस बीस के दो सेट तीन सेट आप इसको कर सकते हो। और ये है दूसरी एक्सरसाइज, और सारी यही है गिनी चुनी एक्सरसाइज, ज़्यादा हार्ड एक्सरसाइज कुछ भी नहीं है। लेकिन फेस और आपकी जो गर्दन है ना बहुत ही अच्छे से एकदम से पतली हो जाएगी, फेस पे भी शेप में आ जाएगा और ग्लो भी करेगा आपका फेस। तो यहाँ पर देखिए यही है सारी एक्सरसाइज, चार पांच एक्सरसाइज मैं कर रही हूँ आजकल और काफ़ी ज़्यादा मुझे फ़र्क भी लग रहा है। तो सारी एक्सरसाइज आप भी करना अगर आपको डबल चीन की प्रॉब्लम है और फेस आपका बहुत भारी भारी मोटा मोटा सा रहता है ना, भरा भरा, तो वो अच्छा नहीं लगता है, तो आप कर सकते हो सारी एक्सरसाइज। और ये गर्दन की देखो, गर्दन को ऐसे करना है। तो इसके भी आप बीस बीस के तीन ही सेट करो, दो सेट करो शुरू शुरू में, फिर टाइम बढ़ाते चले जाना। और ये वाली है, इस पे ना बहुत ज़ोर पड़ता है इसे एक्सरसाइज को करने में ना।
तो लेकिन काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है फेस पर। तो बस एक्सरसाइज मैंने कर ली थी और आज ना हस्बैंड जी ने छुट्टी कर रखी थी। मैंने कहा चलो इनसे ना कुछ काम करवा लेती हूँ, जैसे कि ये घर में है, वैसे बहुत ही कम रहते हैं घर में, तो मुझे ना मिट्टी की ज़रूरत थी, तो मैं बाहर से मैंने कहा मिट्टी खोद दो अच्छी अच्छी सी, तो यहाँ पर ये मिट्टी खोद रहे हैं।
पहले तो मिट्टी करवा दी तूने।
तो वो पलट दूंगी ना मैं लेंटर पे ले जाके। खेती बाड़ी पालक हो रहा ना ये। अ- अच्छा जी, अगर धनिया बोएंगे, धनिया तो ऐसे ही डाल दो, ऐसे ही हो जाता है ना।
हम्म, धनिया ऐसे ही हो जाता है।
धनिया सूखा ही तो बोना पड़ा है। हैं?
धनिया दो फाड़ करके बोना पड़ता है, दो फाड़।
मतलब छेद के धनिया को।
हम्म, दो होने चाहिए एक के, वो जमता है, बंद वाला नहीं जमता।
हम्म। हमने तो कभी करे ही नहीं खेत में, कुछ भी नहीं आता लगाना।
कर ले अभी से।
डाल लो भी, ले लो नीचे लगाने तो।
झोले में ना मिट्टी है।
हम्म।
तो देख जहाँ तक सही लगे।
बताओ ना।
हाँ सही तो है वहीं बस।
टूट ना जाएगा फिर सारे, इसका चूल्हे का काम हो जाए आधा।
हाँ तो तू आराम से उठा के रखना फिर उसको।
बस
हम्म।
ये तो इसे काट ही दो, कटने का नहीं। ये इतना होता सबसे सही था बिल्कुल। हैं?
तो तू वो वहाँ वहाँ बैठेगी तू,
रोटी बनाऊंगी तो यहीं यहीं तो बैठूंगी जब रोटी बनेगी चूल्हे पे
तो उस साइड नहीं बैठ सकती, दूसरी साइड।
ना।
तो इसे घुमा देना पत्थर को, दिमाग लगा थोड़ा सा,
कैसे घुमाऊं?
लगा दिमाग, और घुमा, और घुमा, हाँ बस।
फिर चूल्हा घुमाना पड़ेगा है ना।
हाँ और क्या था, ऐसे ही नहीं रखा था मैंने यो, तुमने ही अपना दिमाग लगाया उल्टा। चूल्हे को इधर को कर दे बस, अब ये कहीं भी नहीं अड़ने का, देख चाहे होंगे बैठ चाहे इंगे बैठ। अब
कच्चो सा लग रहा यार ये तो।
तो कच्चा तो है ही, वो मिट्टी का तो है ही है चूल्हा।
बस अब सही है।
हम्म।
आज तो हस्बैंड जी ने बहुत सारे काम मेरे निपटा दिए थे, मिट्टी भी खोद कर दे दी थी मुझे, छत पर चूल्हा भी रखवा दिया था, और फिर ये ना कनस्तर रखा था जो वो प्रोग्राम किया था ना उसमें बचा था ये तेल रिफाइंड का, तो मैं ना इसका ये कटवा रही हूँ। मैंने कहा इसमें ना मैं कुछ पेड़ पौधे लगा लूँगी, तो मैं ना अभी इसको कटवा के और देखूँगी। एक बबीता दी है, मैं ना बहुत अच्छे अच्छे डी आई वाई बनाती हैं अपने वेस्ट उससे ना, घर में कुछ भी होता है, मतलब उनके पास कुछ भी होता है ना, उसी से इतना अच्छा वो बना देती हैं, बहुत ही अच्छा। तो मैं भी सोच रही थी चलो मैं भी कुछ बनाऊँगी। तो अभी देखिए मैंने ना इसको वो करवा दिया था, इसका कटवा दिया था ऊपर से, अभी मैं इसको साफ़ कर लूँगी अच्छे से। और फिर अभी देखती हूँ एक दिन नर्सरी जाऊँगी तो वहाँ से पौधे और गमले लेकर आऊँगी।
तो बस वो तो आ गई थी मैं छत पे से करके। और मैं इनको आज ही बोल रही थी, मैंने कहा चलो नर्सरी भी चलते हैं, तो ये बोल रहे हैं कौन सी नर्सरी, मुझे नहीं पता नर्सरी। मैंने कहा बस रहने दो, यहाँ पर ना हमारी वही बात चल रही थी कि आपको नर्सरी का नहीं पता है क्या। तो बस ये बोलने लगे कि आज नहीं फिर कभी चलना। तो यहाँ पर देखिए साग भी आया था, तो आज साग भी बनना था। तो बस आज ये घर पे थे, तो मैंने कहा बस फटाफट आप साग भी साफ़ करवा दो, क्योंकि साग को ना साफ़ करने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है। और आज ना मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि मैं साग कैसे बनाती हूँ, recipe दूंगी पूरी। एक सिस्टर का कमेंट्स आ रहा था आप साग किस स्टाइल में बनाते हो, मतलब अपना स्टाइल बता, बताना कैसे बनाते हो आप। तो देखिए ये ना इसमें वो था मेथी, पालक और सरसों, ये सिर्फ तीन चीज़ का साग है। और इसमें आप चाहो तो बथवा बथवा बहुत कुछ होता है मिलाने के लिए। तो देखिए मेथी तो बहुत ही कम निकली थी, मेथी तो ज़्यादा निकली नहीं थी, डंडी डंडी थी और पक्की भी थी मेथी। तो मैंने बस थोड़े से पत्ते पत्ते डाले थे मेथी के। और अब मैं इसको धो लूँगी। और मैं ना काट कर ही धोती हूँ, और मुझे ना साबुत नहीं धोआ जाता है, धोकर ना फिर कटता नहीं है। अगर मैं साबुत धो लूँ ना तो वो फिर ऐसे हो जाता है, तो वो मुझे काटने में प्रॉब्लम सी होती है थोड़ी सी। तो मैं पहले काट लेती हूँ और फिर जाके धोती हूँ। वैसे ना साग को साबुत धोना चाहिए, लेकिन मैं <laughs> काट नहीं पाती हूँ ना फिर, तो इसलिए मैं पहले ही धो लेती हूँ। तो देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा सा करके इस वाले भगोने में मैंने पानी ले लिया, ये ना आगे रखा था <laughs> तो लेकिन मुझे दिक्कत सी बड़ी हो रही थी। खुले पानी में धुलता है ना साग, तो खूब बड़ा वाला भगोना होता ना तो उसमें अच्छे से धुल जाता। तो यहाँ पे देखिए बस मैं इसको धोकर अब और फिर चढ़ा दूंगी इसको पकने के लिए। तो देखना आप लोग कैसे मैं साग बनाती हूँ और कौन-कौन मेरे तरीके से साग बनाता है। हमारी तरफ तो ऐसे ही बनता है, गांव में जो बनता है साग ऐसे ही बनता है, तो बस मैं भी ऐसे ही बनाती हूँ। तो देखिए पानी रख दिया था कुकर में और मैंने ढेर सारी इसमें हरी मिर्ची डाली है, क्योंकि हमारे घर में तीखा थोड़ा ज़्यादा खाते हैं और साग में तो कितनी भी मिर्ची डाल लो फीका सा ही लगता रहता है। तो नमक डाल दिया है मैंने इस पानी में और साबुत ही मिर्ची डाल दी थी, क्योंकि वो जब पीसेंगे तो पीसी ही जाएगी। और जो साग था तो वो बस मैं इसमें डाल दूँगी और नमक मैंने डाल ही दिया है, बस सिर्फ इतना ही सामान मैं डालूँगी इसमें। और पहले मैं लहसुन भी डाल देती थी, लेकिन आजकल मैं नहीं डालती, सिर्फ छौंक में मैं लहसुन डालती हूँ। तो थोड़ी देर इसको ऐसे ही रखूँगी जब तक खद्दा नहीं आ जाएगा, फिर जाके मैं इसको बंद कर दूँगी। और दो ही सीटी मैं इसमें लगवाऊँगी। तब तक का मैं काट लेती हूँ अपना छोंक, जो कि इसमें छोंक लगेगा बाद में। बाद में छोंकती हूँ मैं इसको लहसुन प्याज में और अदरक में इसमें पीस कर डाल दो, चाहे काट कर चाहे कस के। काट के तो मैं डालती नहीं हूँ, क्योंकि काट के ना मुंह में आता है तो बच्चों को ना अच्छा नहीं लगता है। तो बस मैं फिर क्या करती हूँ, मैं ना कद्दूकस कर लेती हूँ। सिलबट्टे पे मुझे थोड़ा सा आलस आ जाता है। वैसे अगर सिलबट्टे पे पीस के डालो ना तो वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है, लेकिन बस मैं कद्दूकस से ही करके डाल देती हूँ, वो भी इतना अजीब नहीं लगता है। तो यहाँ पे मैं ढेर सारा लहसुन और प्याज व्याज का छोंक कर रही हूँ अपना तैयार। ये देखिए खूब सारा लहसुन लिया था और प्याज और थोड़ा सा अदरक लिया था मैंने, कद्दूकस कर लिया था। दो बज गए गाइस और पानी लेकर आई हूँ मैं अपना। प्याज काटने में ना हालत ख़राब हो गई एकदम।
आय हाय, ये देखो आंखें भी ना कैसी लग रही है, एकदम बहुत तेज है प्याज। आज ना सुबह से मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है मुझे, मतलब काम मैं कर रही हूँ <laughs> लेकिन मेरा मन नहीं है किसी काम में भी। मेरे ना सर में हल्का हल्का सा दर्द हो रहा है, बहुत ही मीठा मीठा सा जो होता है ना, ना तो तेज हो रहा ना ही कम हो रहा, मतलब दिमाग ना एकदम <laughs> डिस्टर्ब सा हो रहा है, ध्यान बार बार उसी की तरफ जा रहा है कि मेरे सर में दर्द हो रहा है। और बस नहा ली थी मैं, काम वाम निपटा कर बड़े बस ऐसे ही किया आज काम भी ना, ज़्यादा मन नहीं था काम करने में, तो काम वाम भी बस ऐसे ही किया है। साग बनने रख दिया है और देखूंगी साग तो बना दूंगी, लेकिन रोटी का नहीं पता अभी, क्योंकि ये बोल के गए थे कि मन नहीं है बिल्कुल भी। इन्होंने ना सुबह वही खा लिए थे ब्राउन ब्रेड और चाय, मैंने भी सुबह नाश्ता किया था ब्राउन ब्रेड का ही, तो वो थोड़ा सा हैवी हो जाती है, ब्रेड व्रेड खा लो ना तो थोड़ा सा हैवी हो जाती है। तो बोल के गए हैं कि साग बना के रख ले, शाम को आ-, काम आ जाएगा, क्योंकि उसे बनाना तो था ही, नहीं तो वो ख़राब हो जाता। तो बस देखूंगी, रोटी का भी कुछ पता नहीं कि बनाऊंगी या नहीं, ज़्यादा ही आंखें ऐसी लग रही हैं। तो चलो मैं पानी पी लेती हूँ, गर्म पानी है ये। देखो मैंने ना नेल्स आर्ट किया था, ज़्यादा आता नहीं मुझे, लेकिन टाइम पास, परसों लाइट नहीं थी ना तो बैठे बैठे मैं यही काम करती रही। तो जी साग में ना दो सीटी लगाई थी मैंने, क्योंकि साग ना एकदम कचिया था बिल्कुल, पालक तो बहुत ही ज़्यादा मुलायम था, तो मैंने इसको ज़्यादा नहीं पकाया है। तो बस मैं देख रही थी कि हुआ या नहीं हुआ। तो थोड़ी सी ना जो मेथी की डंडी थी वो थोड़ी टाइट टाइट सी लग रही थी। तो फिर वैसे तो पालक और जो राई थी वो तो बहुत अच्छे से एकदम हो गया था। तो मैं ना इसको अब थोड़े से खुले बर्तन में निकाल लूँगी ताकि ये ना थोड़ा सा ठंडा हो जाए, और फिर मैं इसको ना मिक्सी में पीसूँगी। और हंडी तो है नहीं, अगर हंडी में इसको घमते हैं तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अगर हंडी में बनाना होता है तो बस जैसे मैं इसको निकाल रही हूँ ना, तो फिर इसको हंडी में डाल के जो घमना होता है उससे घम देते हैं। लेकिन मुझे ज़्यादा आता भी नहीं है उससे घमने से घमना, और मैं मिक्सी में ही कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने ना बिल्कुल बारीक नहीं किया था और बस मैंने इसको हल्का सा दरदरा सा रखा था और दो बार में ये पिस गया था। तो मैंने फिर इसमें ना आलन भी मैंने इसी में घोल लिया था। तो मक्का का आटा तो मेरे पास था नहीं, ना ही चावलों का, तो मैंने फिर गेहूं के आटे का ही आलन लगा दिया था। और मैं लगा भी देती हूँ, ऐसा नहीं कि मक्का का और उसका ही आटा होना ज़रूरी है। तो देखिए अभी मैंने इसको चढ़ा दिया है गैस पर, और जो आलन लगाया था वो डाल दिया है, जो साग का पानी था ना वो भी मैंने इसमें ही डाल दिया है सारा। तो बस मैं इसको अब पकाऊंगी अच्छे से, क्योंकि इसमें आटा डाला है ना। तो ये मैंने इसमें डाल दिया है हींग, और साग में ना मैं कच्चा ही हींग डालती हूँ घोल कर, और डाल दिया है इसमें अदरक। अब मैं इसको अच्छे से पका लूँगी जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाएगा, और फिर मैं इसमें ऊपर से लगाऊंगी तड़का।
जो कि लहसुन प्याज का लगेगा। और बस फिर ये मेरा साग बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए उधर साग मैंने रख दिया था दूसरे गैस पर। मैंने कहा चलो मैं तड़का भी तैयार कर लेती हूँ। और सरसों के तेल में ही मैं सब्ज़ी बनाती हूँ। मुझे रिफाइंड ऑयल में मतलब कभी बना लेती हूँ, ऐसा नहीं कि नहीं बनाती, लेकिन सरसों के तेल की सब्ज़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिए सरसों के तेल में ही वो डाला, हींग तो मैंने पहले ही डाल दिया था, जीरा डाल दिया था और साबुत मिर्ची डाल दी थी और जो लहसुन काट के रखा था वो डाल दिया था। पहले उसको थोड़ा सा किया था, फिर मैंने डाल दी है इसमें प्याज। और फिर ये देखिए मैंने ज़्यादा ब्राउन नहीं किया था, इसको एकदम के काला कर दिया था, हल्का सा मैंने इसको थोड़ा सा लाइट सा ही रखा था। और अब मैं इसको डाल दूँगी साग में ऊपर से। तो अब हमारा साग बिल्कुल बनकर तैयार है। अगर चाहो तो आप इसको और भी पका सकते हो बाद में। वैसे मैंने इसको बहुत पका लिया था, तो बस मैंने छोंक लगाकर इसमें अब मैंने इसको ना ढककर रख दिया था। और फिर मैं आ गई थी छत पे, मैंने कहा चलो छत पे चलती हूँ। और आज ना बच्चे नहीं आएंगे स्कूल से, बच्चे ना उधर बर्थडे में गए हैं जहाँ पर पहले रहते रहते थे ना, तो उधर से फ़ोन आया था उनका जो रहते थे, तो उन्होंने बोला आज बच्चों को इधर ही छोड़ देना, बट बर्थडे है। तो बस फिर खाना वाना दोपहर में कुछ बना ही नहीं, हस्बैंड जी ने भी मना कर दिया था और मुझे भी ज़्यादा इच्छा नहीं थी, मैंने फ्रूट व्रूट खा लिए थे। तो यहाँ पर फिर शाम का टाइम हो रहा है और मैंने मंगा लिया था चावलों का आटा, क्योंकि साग के साथ चावल की आटे की रोटी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और हमारी तरफ यही चलती है चावल के आटे की रोटी, मक्का की नहीं चलती है। और मक्का की तो मुझे <laughs> बनानी भी नहीं आती है, आती तो मुझे पहले चावल के आटे की भी नहीं थी, लेकिन अब मैं जब से बनाने लगी हूँ तो मुझे काफ़ी अच्छे से आ गई है बनानी। पहले बिल्कुल भी नहीं आती थी, मतलब फटी फटी सी बनती थी एकदम और बहुत ही वो लगती थी उलझन सी कि कैसे बनाऊँ, मुझसे बनती नहीं है। लेकिन अब मैं देखिए काफ़ी अच्छी बना लेती हूँ। ये देखिए तो हाथों से ही बनानी पड़ती है और पानी का हाथ लगाकर ही मैं बनाती हूँ। धीरे धीरे बनाओ तो बन जाती है। और ये ना बाज़ार का आटा था ना, एकदम बारीक पीस रखा था, बहुत ही ज़्यादा। रोटी ना इसकी इतनी टेस्टी नहीं लगी थी, जो एकदम करकरारी सी होती है ना, ऐसी नहीं लगी थी, सॉफ्ट हो रही थी बिल्कुल। तो अभी ना मैं घर का ही पिसवाऊंगी, जो घर के चावल होते हैं ना उनका आटा पिसवाऊंगी और फिर वे ना थोड़ा सा मोटा पिसवाऊंगी। मोटा आटा रहता है ना तो अच्छी लगती है, करकरारी हो जाती है रोटी, लेकिन इस आटे की नहीं हुई थी करकरारी। तो देखिए अच्छी रोटी बनी है, पहले ही रोटी बनाई थी मैंने ये, लेकिन अच्छी बन गई थी। तो ये देखिए मैंने प्लेट लगा दी है, मैंने कहा चलो आप लोगों को भी खिला देती हूँ और मैं भी खा लूँगी। <laughs> सुबह से नहीं खाया था मैंने खाना, साग में घी डाल लिया है और ये प्लेट आज मेरे हस्बैंड जी ने लगाई है।
तो जी मैंने ले लिया अपना खाना, ये हस्बैंड जी ने खा लिया इसमें से आधी रोटी। यही कह रहे मैं नहीं खाऊंगा अभी क्योंकि टाइम ना सात बज रहे हैं और मैंने कहा मैं तो खा लेती हूँ, दिन में नहीं खाई थी आज मैंने रोटी, तो बस अभी बना दी है मैंने।
घी भी खूब सारा डाल दिया तुमने इसमें।
ये डाल के तो मजा आता है साग में।
उसमें एक चीज रह गई आज,
क्या?
धनिया भूल गई मैं डालना, रखा भी था फ्रिज में।
हरा धनिया गिरेगा तो नहीं है? ये लाइट लूट क्यों निकाल के बाहर फेंक दी?
हम्म, तो चलिए गाइस मैं खा लेती हूँ और इस वीडियो का एंड भी करती हूँ। कल फिर मिलूंगी एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।